तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के अहिंदी का चैप्टर नंबर 17 पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है Khushboo Rachte Hai Hath। और ये चैप्टर जो है ये एक कविता है, Khushboo Rachte Hai Hath, यानी कि वैसे हाथ जो कि खुशबू को क्रिएट करते हैं, खुशबू रचते हैं। जैसे कि परफ्यूम हो गया जो आप लोग लगाते हैं, उसके बाद से अगरबत्ती जिसमें से खुशबू निकलती है, मतलब जितनी भी खुशबूदार चीज़ें होती हैं वो कौन-कौन से हाथ मिलकर बनाते हैं वो आज इस वीडियो में आप लोग जानेंगे और इस कविता के माध्यम से जानेंगे। देखिए, इस कविता के माध्यम से यही बात बताने की कोशिश की गई है कि वो इंसान, वो हाथ, यानी कि वैसे लोगों के हाथ जो कि खुद गंदगी में रहते हैं, गंदे मोहल्ले में रहते हैं, कूड़े करकट के आसपास, नदी नालों के आसपास रहते हैं, मतलब खुद गंदगी में रहकर खुशबू रचते हैं और दुनिया को खुशबू से महका देते हैं, खुशबूदार कर देते हैं। वैसे हाथ यानी कि खुशबू रचते हैं हाथ, वैसे हाथ जो कि खुद खुशबू रचते हैं लेकिन वो खुद गंदगी में रहते हैं और गंदे मोहल्ले में रहते हैं, कूड़े करकट के आसपास रहते हैं। तो यही ध्यान दिलाने की कोशिश की है इस चैप्टर के जो लेखक है। लेखक का क्या नाम है? अरुण कमल। याद रखिएगा, और याद रखना बहुत ज़्यादा आसान है, आप खुद सेंस यूज़ कर सकते हैं। देखिए, अरुण कमल, कमल एक फूल है और फूल में ही तो खुशबू रहती है, यानी कि Khushboo Rachte Hai Hath के लेखक कौन है? अरुण कमल। अपना सेंस यूज़ कीजिए, आप खुद से भी याद कर सकते हैं, ठीक। तो इस चैप्टर के जो लेखक है अरुण कमल, यही बात बताने की कोशिश की है कि वैसे हाथ जो कि दुनिया को खुशबू से महका देते हैं, खुशबूदार कर देते हैं, खुशबू रचते हैं, वो खुद गंदगी में रहते हैं, कूड़े करकट के आसपास रहते हैं, ठीक। तो चलिए मैं आप लोगों को अब इस कविता के प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका मतलब समझाती हूँ। तो देखिए, लिखे हैं अरुण कमल कि कई गलियों के बीच, कई नालों के पार, कूड़े करकट के ढेरों के बाद बदबू से फटते जाते इस टोले के अंदर खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। बोल रहे हैं कि कई गलियों के बीच और कई नालों के पार, कूड़े करकट के ढेरों के बाद बदबू से फटते जाते हैं हाथ, लेकिन फिर भी उस टोले के अंदर वो सभी लोग काम करते हैं और खुशबू रचते हैं हाथ। यानी कि वो सभी लोग क्या करते हैं, खुशबू बनाते हैं, मतलब अगरबत्तियाँ बनाते हैं, रात रानी अगरबत्तियाँ, जो भी खुशबूदार, जो कि जिसकी खुशबू बहुत मतलब अच्छी होती है, वैसी खुशबू खुशबूदार वाली चीज़ें जो है ना वो लोग बनाते हैं, जो कि कूड़े करकट के आसपास, नदी नालों के आसपास रहते हैं, ठीक है। उभरी नसों वाले हाथ, घिसे नाखूनों वाले हाथ, पीपल के पत्ते से नए नए हाथ, जूही के डाल से खुशबूदार हाथ, गंदे कटे पीटे हाथ, जख्म से फटे हुए हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। इसका मतलब ये हुआ कि उभरी नसों वाले हाथ, यानी कि वैसे हाथ मतलब वो इंसान जो कि बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, ज़्यादा मेहनती इंसान जो होता है ना, उसका हाथ का जो नस होता है ना वो उभर उभरा हुआ हो जाता है, मतलब दिखाई देने लगता है, एकदम ऊपर ऊपर उठ जाता है, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं ज़्यादा मेहनती वाला हाथ, उभरी नसों वाला हाथ, जो कि बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, उसका मेहनत ही, वो उस मेहनत करने से की वजह से ही उसकी रोजी रोटी चलती है, ठीक है। श्रम बहुत ज़्यादा करता है, जिसकी वजह से उस वो हाथ जो है उसकी नस, हाथ की नस उभर गई रहती है। तो उभरी नसों वाले हाथ, घिसे नाखूनों वाले हाथ, ठीक है, जो ना आ, नाखून जो होता है वो घिस जाता है ज़्यादा मेहनत करने की वजह से, तो घिसे नाखूने वाले नाखून नाखूनों वाले हाथ, पीपल के पत्ते से नए नए हाथ, पीपल के पत्ते जैसा कोमल कोमल नया नया बच्चों के हाथ, ठीक है, जूही के डाल से खुश खुशबूदार हाथ, मतलब कुछ ऐसे भी हाथ जो कि खुशबूदार हो, ठीक है, गंदे कटे पीटे हाथ, गंदा जो हाथ कट पट जाता है काम करने के दौरान, हाथ में चोट लग जाती है फिर कट जाता है, तो वो हाथ, जख्म से फटे हुए हाथ, यानी कि चोट लग जाने के बाद हाथ फट जाता है वो हाथ, मतलब ये सभी तरह के हाथ मिलकर क्या बनाते हैं, खुशबू बनाते हैं, यानी कि खुशबू को रचते हैं। यही इस गली में बनती है मुल्क की मशहूर अगरबत्तियाँ, इन्हीं गंदे मोहल्लों के गंदे लोग बनाते हैं केवड़ा, गुलाब, खस और रात रानी अगरबत्तियाँ। दुनिया की सारी गंदगी के बीच दुनिया की सारी खुशबू रचते रहते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। देखिए इसका मतलब ये हुआ कि यही इसी गली में बनती है मुल्क की मशहूर अगरबत्तियाँ, यानी कि मुल्क देश की जो मशहूर मशहूर अगरबत्तियाँ होती है यही इसी गली में बनती है, और इन्हीं गंदे मोहल्ले के गंदे लोग जो हैं वो बनाते हैं केवड़ा, गुलाब, खस और रात रानी अगरबत्तियाँ, जिसकी खुशबू बहुत ज़्यादा खुशबूदार होती है। ठीक, दुनिया की सारी गंदगी के बीच, दुनिया की सारी गंदगी के बीच दुनिया की सारी खुशबू रचते रहते हैं हाथ, मतलब सारी गंदगी के बीच ये लोग रहते हैं, खुद गंदे हो जाते हैं सारे, मतलब गंदगी के बीच ये लोग रहते हैं, और उसी गंदगी के बीच रहकर और दुनिया की सारी जितनी भी खुशबू होती है वो सारी खुशबू ये खुद अपने हाथों से रचते हैं, यानी कि खुद गंदगी में रहकर दुनिया को खुशबू से महका देते हैं। ये बात बताने की कोशिश की है लेखक अरुण कमल। खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ, और ये हाथ जो है जो गंदगी में रहते हैं वो खुशबू रचते रहते हैं। ठीक है, तो यहीं पर होता है आप लोगों का चैप्टर कंप्लीट। यही मतलब ये चीज़ लोगों को बताने की कोशिश किए हैं अरुण कमल, और यही बात बताने की कोशिश की है कि जो लोग गंदगी में रहते हैं वही इस दुनिया को महकाते हैं, तो उन पर भी हम लोगों को ज़रा ध्यान देना चाहिए। परफ्यूम और अगरबत्ती जलाने से पहले ये तो एक बार ध्यान आना चाहिए ना कि आखिर ये बनता कहाँ होगा, ठीक है, तो ये है आप लोगों का पूरा चैप्टर। कोई भी कंफ्यूजन हो इस, इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोगों को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाना मत भूलिएगा। घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।